Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं हिंदी के अंदर वाक्यांश के लिए एक शब्द आपके एग्जाम में आएगा। तो यहाँ पर जो भी प्रश्न जो होगा, जो भी वाक्यांश के लिए शब्द होंगे वो आपके माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब से ही लिए गए हैं। तो चलिए हम इनको देखते हैं और एक एक करके इनको याद करने की कोशिश भी करेंगे, तो आप लोग भी साथ साथ में याद करते जाइएगा। जो कहा ना जा सके, जो कहा ना जा सके वो क्या होगा? अकथनीय। ठीक है, जो कहा जा सके वो कथनीय होता है, लेकिन जो ना कहा जा सके वो क्या है? अकथनीय। नेक्स्ट है जिसे क्षमा न किया जा सके, जो क्षमा के योग्य ना हो वो क्या होगा? अक्षम्य। ठीक है, तो साथ में बोलिए कि जिसे क्षमा ना किया जा सके वो है अक्षम्य और जो कहा ना जा सके वो है अकथनीय। नेक्स्ट देखिए, जिस स्थान पर कोई ना जा सके वो क्या है? अगम्य। जिस स्थान पर कोई ना जा सके वो है अगम्य। जो कभी बूढ़ा ना हो वो है अजर। जो कभी बूढ़ा ना हो वह है अजर। तो देखिए ऑप्शन जो है वो एग्जाम में इस टाइप के पूछ लिए जाते हैं कि वहां पर हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इनको आपको याद करना होगा। जो कभी बूढ़ा ना हो वह है अजर। जिसका कोई शत्रु ना हो अजात शत्रु। जिसका कोई शत्रु ना हो अजात शत्रु। जो जीता ना जा सके वो क्या है? अजेय। ठीक है, आ का मतलब क्या होता है? मोस्टली नहीं, नहीं के लिए यूज करते हैं। आगे हम क्या लगा देते हैं? उपसर्ग आ। तो जो जीता जा सके वो जय है और जो ना जीता जा सके वो है अजय। नेक्स्ट है जो दिखाई ना पड़े अदृश्य। ठीक है, यहाँ पर भी देखिए दृश्य यानी जो दिखाई पड़े और जो ना दिखाई पड़े, तो दृश्य के आगे हमने अ उपसर्ग लगा दिया, अदृश्य। जिसके समान कोई ना हो अद्वितीय, यानी जिसके समान कोई ना हो, उसके समान कोई ना हो, अद्वितीय। चलिए मेरे साथ में ही आपको बोलना है, हृदय की बातें जानने वाला अंतर्यामी। हृदय की बातें जानने वाला कौन है? अंतर्यामी। पृथ्वी, ग्रहों व तारों आदि का स्थान अंतरिक्ष कहलाएगा। तो यहाँ पर ब्रह्मांड नहीं करना है आपको, क्या है? पृथ्वी, ग्रह और तारे, इन सभी के स्थान को क्या कहते हैं? अंतरिक्ष। आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा। नेक्स्ट है दोपहर बाद का समय अपराह्न। ठीक है, क्या है? दोपहर बाद का समय अपराह्न।
देखिए यहाँ पर ना जो है वो आधा ना जो है हा के यहाँ नीचे छुपा हुआ है, अपराह्न, ठीक है, शब्द शुद्धि के लिए आपको ये ध्यान देना है। जो सामान्य नियम के विरुद्ध हो वो क्या है? अपवाद। जो सामान्य नियम के विरुद्ध हो, अपवाद। नेक्स्ट है, जिस पर मुकदमा चल रहा हो वो है अभियुक्त। जिस पर मुकदमा चल रहा हो वो है अभियुक्त। चलिए नेक्स्ट है, अपराध करने का आरोप हो तो वह कौन है? अभियुक्त। और अभियोग लगाया गया हो वह भी है अभियुक्त। अब हमने तीन देखे, जिस पर मुकदमा चल रहा हो, अपराध करने का आरोप हो या अभियोग लगाया गया हो, ठीक है, तीनों ही सेंस में क्या होगा वो? अभियुक्त। नेक्स्ट है, जो पहले कभी नहीं हुआ वो क्या है? अभूतपूर्व, ठीक है, भूतपूर्व यानी कि पहले हुआ, इसके आगे आ लगा दिया हमने तो क्या हुआ? अभूतपूर्व, जो पहले नहीं हुआ। फेंक कर चलाया जाने वाला हथियार, तो वो क्या है? अस्त्र। अब यहाँ पर शस्त्र और अस्त्र दो शब्दों में कंफ्यूजन रहता है, तो जिनको हम हाथों से चलाते हैं, जैसे चल तलवार हो गया, कृपाण हो गया, तो ये क्या है? शस्त्र। यहाँ पर है फेंक कर चलाया जाने वाला हथियार, वो क्या है? अस्त्र। जिसकी गिनती न हो सके वो है अगणनीय, ठीक है, जिसकी गिनती ना हो सके क्या है? अगणनीय। चलिए नेक्स्ट है, जो पहले पढ़ा हुआ ना हो, अपठित। तो इतना तो आपको थोड़ा सा पता ही लग गया होगा एग्जाम में कैसे पूछा जाएगा, जहां पर ना शब्द जो है वह जुड़ जाए तो आपको अधिकतर शब्दों में क्या करना है, आगे आ उपसर्ग लगा देना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, जिसके आने की तिथि निश्चित ना हो, जिसके आने की तिथि निश्चित ना हो वो क्या है? अतिथि, ठीक है। तिथि के आगे क्या लग गया? अ, तो क्या हो गया? अतिथि। कमरे, कमर के नीचे पहना जाने वाला वस्त्र, अधोवस्त्र। अब देखिए अतिथि जो है शब्द शुद्धि के हिसाब से तिथि जो होता है उसके आगे अ लग गया, ठीक है, तो यहाँ पर था के आगे जो है वो बड़ी की मात्रा नहीं आएगी, अतिथि में सिर्फ आ लगेगा, मात्राएं वही रहेंगी जो तिथि में थी। कमर के नीचे पहना जाने वाला वस्त्र अधोवस्त्र। जिसके बारे में कोई निश्चय न हो वो क्या है? अनिश्चित। जिसका भाषा द्वारा वर्णन असंभव हो वो क्या है? अनिर्वचनीय। जिसका भाषा द्वारा वर्णन, जिसे कि भाषा में वर्णित करना असंभव हो वो क्या होता है? अनिर्वचनीय। नेक्स्ट चलिए, अत्यधिक बड़ा चढ़ाकर कही गई बात, तो हम देखते हैं अतिशयोक्ति अलंकार पढ़ते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि बहुत बड़ा चढ़ाकर बात कर दी जाती है, वो क्या है? अतिशयोक्ति। तो यहाँ पर भी आपको मात्राएं ध्यान में रखनी है, शब्द शुद्धि में आपके आएगा अति उपसर्ग है अतिशयोक्ति, ठीक है।
<clears throat> नेक्स्ट चलिए, सबसे आगे रहने वाला अग्रणी, सबसे आगे रहने वाला कौन है? अग्रणी। जो पहले जन्मा हो, यानी जिसने पहले जन्म लिया है वो क्या है? अग्रज। और जो बाद में जन्मा है वह है अनुज। ठीक है, अग्रज जो पहले जन्मा हो, यहाँ जा क्या है? जन्म लेने वाला, और जिसने पहले लिया है तो आगे लग गया अग्र, जिसने बाद में लिया है वो है अनु, यानी छोटा। ठीक है, छोटे के लिए हम करते हैं ना कि ये अनुज है, तो जा का अर्थ है जन्म लेने वाला। नेक्स्ट है जो इंद्रियों द्वारा न जाना जा सके वो है अगोचर। जो इंद्रियों द्वारा न जाना जा सके वो है अगोचर। जिसका पता ना हो वह है अज्ञात। ठीक है, विलोम शब्द आते हैं तो अज्ञात होगा, अज्ञात का आपका अपोजिट विज्ञ या फिर ज्ञात, ठीक है, अनविज्ञ, ये सब दे दिया जाएगा। लेकिन ज्ञात का विलोम क्या है? अज्ञात। जिसका पता ना हो वो क्या है? अज्ञात, और जिसका पता हो वो ज्ञात। ठीक है, चलिए आगे आने वाला आगामा, आगामी। ठीक है, आगे आने वाला क्या है? आगामी। अंडे से जन्म लेने वाला अंडज। ठीक है, अब देखिए अभी हमने क्या देखा था, जो जन्म ले रहा हो, जा से यानी कि जन्म लेने वाला, और कहाँ से जन्म लिया है इसने? अंडे से, तो क्या हो गया? अंडज। नेक्स्ट है जो छूने योग्य ना हो तो वो है अछूत। जो छुआ न गया हो अछूता। ठीक है, दोनों में देखिए जो छूने योग्य ना हो वह है अछूत, और जो छुआ ना गया हो वह है अछूता। थोड़ी सी ही यहाँ पर देखिए ये अछूत है और ये अछूता है, दोनों को ही आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके वो क्या है? अच्युत। ठीक है, जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके वह क्या कहलाएगा? अच्युत कहलाएगा। तो यहाँ पर आपकी तीन चीजें सही हो रही हैं, और वो क्या हो रही हैं? एक तो आपका वाक्यांश के लिए एक शब्द, आपके यहाँ पर जो विलोम शब्द आएँगे उनको भी आप जान रहे हैं, ठीक है, और आप क्या कर रहे हैं? शब्द शुद्धि को भी देख रहे हैं। जो अपनी बात से टले नहीं वह क्या है? अटल। जो अपनी बात से नहीं टले वो क्या है? अटल। जिस पुस्तक में आठ अध्याय हो वो क्या है? अष्टाध्यायी। ठीक है, जिस पुस्तक में आठ अध्याय हो वो क्या है? अष्ट, अष्टाध्यायी। नेक्स्ट देखिए, आवश्यकता से अधिक बरसात हो जाती है तो क्या होता है? अतिवृष्टि। अब ऑप्शन में अनावृष्टि होगा, लेकिन आपको क्या ध्यान रखना है? ज्यादा बारिश हो गई तो अति, अति उपसर्ग लग गया, और वृष्टि मतलब वर्षा, तो अतिवृष्टि, आवश्यकता से अधिक बरसात। बरसात तो बिल्कुल नहीं हो रही है, जब हम क्या लगाएँगे? अन लगा देंगे। ठीक है, अनुपसर्ग लगा देंगे तो क्या हो जाएगा? अनावृष्टि।
चलिए अब हम यहाँ पर उपसर्ग भी देखते जा रहे हैं। बहुत कम बरसात होना, अब क्या लग गया? वृष्टि के आगे लग गया अल्प। ठीक है, यहाँ पर तीन चीजें देखी, ज्यादा बारिश हो गई तो अतिवृष्टि, बरसात बिल्कुल नहीं हुई तो अनावृष्टि, कम बरसात हुई तो अल्प लगाकर अल्पवृष्टि। नेक्स्ट देखिए, देखिए ये सभी जो हैं ये आपके माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से हैं, आप एक को भी नहीं इग्नोर करना है, आपको सब पर ध्यान देना है। ठीक है, इंद्रियों की पहुँच से बाहर अतीन्द्रिय या इंद्रियातीत। इंद्रियों की पहुँच से बाहर क्या है? अतीन्द्रिय या इंद्रियातीत। नेक्स्ट है सीमा का अनुचित उल्लंघन अतिक्रमण। सीमा का अनुचित, जो उचित उल्लंघन ना हो वो क्या है? अतिक्रमण। जो बीत गया वह है अतीत। जिसकी गहराई का पता न लगे वो क्या है? अथाह। ठीक है, कहते हैं ना कि कितना गहरा है, अथाह, जिसकी गहराई का पता ना लग सके। आगे का विचार न कर सकने वाला अदूरदर्शी, आगे का विचार करने वाला दूरदर्शी, और जो आगे का विचार ना करे तो आ उपसर्ग लगा के हमने बना दिया अदूरदर्शी। नेक्स्ट है जो आज तक से संबंध रखता है अद्यतन। ठीक है, जो आज तक से यानी अभी तक से संबंध रखता है वह है अद्यतन। आदेश जो निश्चित अवधि तक लागू हो वो क्या होते हैं? अध्यादेश। आदेश जो निश्चित अवधि तक लागू हो तो वो आदेश नहीं कहलाएँगे, वो कहलाएँगे अध्यादेश। ठीक है, क्योंकि इनकी एक निश्चित टाइम होता है। नेक्स्ट है जिस पर किसी ने अधिकार कर लिया हो अधिकृत। जिस पर किसी ने अधिकार कर लिया हो अधिकृत। वह सूचना जो सरकार की ओर से जारी हो अधिसूचना। अब देखिए यहाँ पर दो क्या था, एक तो था अध्यादेश और एक था अधिसूचना। यहाँ पर हमने की बात की थी आदेश की, यहाँ पर क्या है सूचना की। ठीक है, चलिए यहाँ पर भी देखिए कौन सा उपसर्ग है, अधि उपसर्ग ही है, अधिधन आदेश, और यहाँ पर भी अधि उपसर्ग है। चलिए, तो वह सूचना जो सरकार की ओर से जारी हो अधिसूचना, और जो निश्चित अवधि तक लागू हो आदेश वो क्या है अध्यादेश। नेक्स्ट है विधायिका द्वारा स्वीकृत नियम, इसे क्या कहेंगे अधिनियम। तो हमने पॉलिटी में पढ़ा था, ठीक है, अधिनियम पढ़े थे हमने और विधायिका भी पढ़ी थी। विधायिका द्वारा जो नियम स्वीकार होते हैं उन्हें कहते हैं अधिनियम। अविवाहित महिला उसे कहेंगे अनूढ़ा। अविवाहित महिला यानी अनूढ़ा। वह स्त्री जिसके पति ने दूसरी शादी कर ली हो वह है अध्यूढ़ा। ठीक है, अविवाहित महिला है अनूढ़ा, और वह स्त्री जिसके पति ने दूसरी शादी कर ली हो वह क्या है अध्यूढ़ा। नेक्स्ट है।
दूसरे की विवाहित स्त्री अन्योड़ा, क्या है? अन्योड़ा। नेक्स्ट है गुरु के पास रहकर पढ़ने वाला अंतेवासी। गुरु के पास रहकर पढ़ने वाला अंतेवासी। नेक्स्ट है पहाड़ के ऊपर की समतल जमीन, क्या कहेंगे उसको? अधित्यका। उसको बोलेंगे अधित्यका। ऊपर के जो समतल जमीन है पहाड़ के ऊपर की, उसे कहेंगे अधित्यका। नेक्स्ट है जिसके हस्ताक्षर नीचे अंकित हैं, वहां क्या कहेंगे उसे? हस्ताक्षरकर्ता के आगे लगा देंगे अधो। जिसके हस्ताक्षर नीचे अंकित हैं वह है अधो हस्ताक्षरकर्ता। जिसके हस्ताक्षर नीचे अंकित हैं उसको कहेंगे अधो हस्ताक्षरकर्ता। एक भाषा के विचारों को दूसरी भाषा में व्यक्त करना, तो हमने क्या किया? ट्रांसलेट कर दिया, इसे कहेंगे अनुवाद। ठीक है, एक भाषा के विचारों को दूसरी भाषा में व्यक्त करना अनुवाद। नेक्स्ट है किसी संप्रदाय का समर्थन करने वाला वह अनुयायी। किसी संप्रदाय का समर्थन करने वाला अनुयायी। किसी प्रस्ताव का समर्थन करने की क्रिया है अनुमोदन। ठीक है, जैसे राष्ट्रपति किसी प्रस्ताव की सहमति दे दें तो क्या कहेंगे उस क्रिया को? अनुमोदन। नेक्स्ट है जिसके माता पिता ना हो वह है अनाथ। ठीक है, जिसके माता पिता ना हो वह कहलाएगा अनाथ। जिसका जन्म निम्न वर्ण में हुआ हो उसे कहेंगे अंत्यज। क्या कहेंगे उसे? अंत्यज। नेक्स्ट है परंपरा से चली आई कथा अनुश्रुति। ठीक है, क्योंकि वो सुनी सुनाई है, आगे लग गया श्रुति के आगे अनु, उपसर्ग लग गया। अब ये क्या है? पहले से ही सुनी सुनाई यानी परंपरा से चली आई कथा क्या है? अनुश्रुति। नेक्स्ट है जिसका कोई दूसरा उपाय ना हो तो क्या हो गया वो? अनन्योपाय। ठीक है, जिसका कोई दूसरा उपाय ना हो वह है अनन्योपाय। तो बिल्कुल यहाँ मात्राओं को आपको ध्यान देना है, अनन्योपाय, जिसका कोई उपाय ना हो। चलिए आज हम ये कर रहे हैं, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में भी हमारा यही होगा, क्योंकि हमने सभी ही जितने भी शब्द हैं वाक्यांश के लिए उनको सभी वीडियोस में डाले हैं, तो आपको सभी याद करने होंगे। और एक एक करके हम उपसर्ग, प्रत्यय इनको भी देखेंगे। ठीक है, जो भी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से होंगे। वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो अन्योदर, क्या कहलाएगा? वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो अन्योदर। पलक को बिना झपकाए अनिमेष, पलक को बिना झपकाए अनिमेष, ठीक है, या निर्निर्मेष, निर्निर्मेष। जो बुलाया बुलाया ना गया हो अनाहूत, जो बुलाया ना गया हो वो होता है अनाहूत, और जो बुलाया गया हो वो होता है आहूत। आहूत होता है ना, और यहाँ पर ना लग गया यानी कि हमने क्या लगा दिया? अन उपसर्ग लगा दिया, अन्न धन आहूत, अनहाउत, है ना। चलो, जो ढका हुआ ना हो अनाव्रत, जो ढका हुआ ना हो वो होता है अनाव्रत। जो दोहराया ना गया हो वह है अनावर्त, जो न दोहराया गया हो वह है अनावर्त। पहले लिखे गए पत्र का स्मरण अनुस्मारक, पहले लिखे गए पत्र का स्मरण अनुस्मारक। नेक्स्ट है पीछे पीछे चलने वाला, जो पीछे पीछे चलने वाला है यानी जो अनुसरण कर रहा है वो क्या है? अनुगामी। पीछे पीछे चलने वाला या अनुसरण करने वाले को कहेंगे अनुगामी। महल का वह भाग जहाँ रानियां निवास करती हैं उसे कहेंगे रन निवास, ठीक है। रानी कहाँ निवास करेंगी? रन निवास, या इसे कहेंगे अंतःपुर। क्या बोलेंगे? अंतःपुर, जहां पर रानियां निवास करती हों। नेक्स्ट है जिसे किसी बात का पता ना हो वह है अनभिज्ञ, ठीक है। यहाँ पर सबसे ज्यादा है ना एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करता है, अज्ञ, विज्ञ, अनभिज्ञ, ठीक है। अब देखिए ज्ञ या ना, ज्ञ का मतलब होता है जानना, इसके आगे अ लग गया, आ उपसर्ग लगाने से क्या बन गया? अज्ञ। तो अब क्या है? जिसे पता ना हो, या इसके आगे लगा दो अन, विज्ञ के आगे लगा दो अन, तब भी हो गया कि जिसे किसी बात का पता ना हो, ठीक है। तो आप इसका विज्ञ नहीं करेंगे, क्या करेंगे? अज्ञ या अनभिज्ञ, जिसे किसी बात का पता ना हो। जिसका आदर ना किया गया हो वह है अनादृत, जिसका आदर ना किया गया हो वह है अनादृत। जिसका मन कहीं अन्यत्र लगा हो अन्य मनस्क, अन्य मनस्क, जिसका मन कहीं अन्यत्र लगा हो अन्य मनस्क। नेक्स्ट है जो धन को व्यर्थ ही खर्च करता हो वह है अपव्ययी। अब आता क्या है? मितव्ययी और अपव्ययी। जो धन को व्यर्थ खर्च करता हो, ज्यादा खर्च करता हो, खर्चीला हो, वो क्या है? अपव्ययी। और जो धन को खर्च ना करे वो क्या है? कंजूस, जिसे क्या कहेंगे? मितव्ययी, ठीक है। उसके लिए शब्द होगा मितव्ययी। आवश्यकता से अधिक धन का संचय ना करना अपरिग्रह। आवश्यकता से अधिक धन का संचय ना करना क्या कहलाएगा? अपरिग्रह। जो किसी पर अभियोग लगाए वो है अभियोगी। जो किसी पर अभियोग लगाए वो क्या है? अभियोगी।
जो भोजन रोगी के लिए निषिद्ध हो अपथ्य। जो भोजन रोगी के लिए निषिद्ध हो वह कहलाएगा अपथ्य। जिस वस्त्र को पहना न गया हो अप्रहत। जिस वस्त्र को ना पहना गया हो वो कहलाएगा अप्रहत। नेक्स्ट है, जो खेत जोता ना गया हो उसे कहेंगे अप्रहत। ठीक है, जिस वस्त्र को ना पहना गया हो या जो खेत ना जोता गया हो, दोनों ही कंडीशन में क्या बोलेंगे हम उसे? अप्रहत। जो बिन मांगे मिल जाए अयाचित, ठीक है, वो हमें चीज कैसे मिल गई? अयाचित मिल गई, यानी कि बिना मांगे ही मिल गई। जो बिन मांगे मिले अयाचित। जो कम बोलता हो, जो कम बोलता हो अल्पभाषी या मितभाषी, ठीक है, मित इसका अर्थ जो है वो लिया जाएगा कम। जो कम बोलता हो अल्पभाषी, ठीक है। आदेश की अवहेलना करना अवज्ञा। ज्ञा का मैंने अभी बताया आपको, ज्ञा जो वर्ण है उसका अर्थ ही क्या होता है? जानना, ठीक है। और आदेश की जिसने अवज्ञा कर दी वो क्या है? अवज्ञा, ठीक है। आज्ञा की क्या कर दी? अवज्ञा। जो बिना वेतन के कार्य करता हो वह है अवैतनिक। क्या कहलाएगा? अवैतनिक, ठीक है। इसमें उपसर्ग और प्रत्यय दोनों ही लगे हुए हैं। जब मैं आपको उपसर्ग और प्रत्यय पढ़ाऊंगी तब मैं वहां पर आपको और क्लियर करूंगी। नेक्स्ट है, जो व्यक्ति विदेश में रहता हो वह है अप्रवासी। जो व्यक्ति विदेश में रहता हो वह क्या है? अप्रवासी। जो सहनशील ना हो असहिष्णु, ठीक है। जो सहन करे वो सहिष्णु, और जो ना सहन करे वो क्या है? असहिष्णु। जो सहनशील ना हो वह है अनंत, ठीक है। अंत अंत क्या बन गया? अनंत। जो सहनशील ना हो वह है अनंत। जिसका दमन ना किया जा सके वह कहलाता है अदम्य। जिसका दमन ना किया जा सके वह कहलाएगा अदम्य। नेक्स्ट है, जिसका स्पर्श करना वर्जित हो वह क्या कहलाएगा? स्पर्श। इसके आगे क्या लगा दिया हमने? आ उपसर्ग लगा दिया, ठीक है, और क्या बन गया? अस्पृश्य। नेक्स्ट है, जिसका विश्वास न किया जा सके अविश्वस्त। जिसका विश्वास ना किया जा सके वह कहलाएगा अविश्वस्त। जो कभी नष्ट ना हो वह कहलाएगा अनश्वर, ठीक है। अब आप ना इतने सारे जो भी शब्द आपने पढ़े हैं वहां पर अधिकतर नहीं शब्द के लिए आपने अ का प्रयोग किया, आ उपसर्ग का, लेकिन आपको ऐसे नहीं करना है कि जहां पर प्रयोग ना हो वहां पर भी आप आ का प्रयोग कर दें। जो रचना अन्य भाषा की अनुवाद हो वह है अनुदित, ठीक है। यहाँ पर देखिए उपसर्ग कौन सा है?
उपसर्ग यहाँ पर है अन, अनु नहीं है उपसर्ग, अन धन उदित, क्या बन गया? अनुदित। जो रचना अन्य भाषा की अनुवाद हो वह है अनुदित। जिसके पास कुछ ना हो यानी दरिद्र है जो, उसे नाम देकर कहेंगे अकिंचन, ठीक है। जिसके पास कुछ भी नहीं है वह कहलाएगा दरिद्र या अकिंचन। जो कभी मरता ना हो वह कहलाएगा अमर। तो हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था अजर, ठीक है। अब यहाँ क्या है? जो कभी मरता ना हो वह क्या है? अमर। जो सुना हुआ ना हो अश्रव्य, श्रव्य मीन्स सुनना, और जो नहीं सुना है वो क्या है? अश्रव्य। जिसको भेदा ना जा सके अवेद्य, जिसको भेदा ना जा सके वह कहलाएगा अभेद्य। जो साधा ना जा सके वह कहलाएगा असाध्य। अगर आप इनको ऐसे पढ़ते तो आप एग्जाम में गलती कर देते कि जो भेदा ना जा सके अवैध्य, जो साधा ना जा सके असाध्य। एक एक शब्द जो है उसको आप क्या करिए, संधि विच्छेद करके उपसर्ग या प्रत्यय निकालकर जब आप करेंगे तो आपका कभी गलत नहीं होगा। जो साधा ना जा सके वह कहलाएगा असाध्य। जो चीज इस संसार में ना हो, लोक यानी संसार, ठीक है, इसमें एक प्रत्यय लग के क्या बन गया? लौकिक, और आ उपसर्ग लग गया, अब क्या बन गया ये? अलौकिक। जो चीज इस संसार में ना हो वह कहलाएगी अलौकिक। आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि इस शब्द के अंदर कितने उपसर्ग हैं, कितने प्रत्यय हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप हर शब्द के उपसर्ग और प्रत्यय जो है वो निकालने की कोशिश करें। जो ब्रह्म संसार के ज्ञान से अनभिज्ञ हो वो क्या है? अलोकज्ञ। जिसे लांघा ना जा सके वह कहलाएगा अलंघनीय। जिसे लांघा ना जा सके वह कहलाएगा अलंघनीय। नेक्स्ट है जिसकी तुलना ना हो सके वह कहलाएगा अतुलनीय, ठीक है। जिसकी तुलना ना हो सके वह क्या कहलाएगा? अतुलनीय। जिसके प्रारंभ या आदि का पता ना हो उसे कहेंगे अनादि। जिसके प्रारंभ या आदि का पता ना हो वह कहलाएगा अनादि। नेक्स्ट है जिसके सबसे पहले गणना की जाए वह है अग्र। अग्र यानी कि पहले और गण्य यानी गणना। अब बन गया अग्रगण्य। जिसके सबसे पहले गणना की जाए वह है अग्रगण्य। सभी जातियों से संबंध रखने वाला अंतर्जातीय, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो ये रा लगा हुआ है, आधा रा, यहाँ पर ता के ऊपर रा जो है वो अक्सर लगा देते हैं, लेकिन जो गलत होता है, ठीक है। अंत और उसके बाद र जो है वो हमने बाद में बोला है तो ये जा के ऊपर आएगा। अंतर्जातीय शब्द शुद्धि के लिए मैं आपको ये बता रही हूँ। सभी जातियों से संबंध रखने वाला अंतर्जातीय, जिसकी कोई उपमा न हो वो क्या है? अनुपम, ठीक है। जिसकी कोई उपमा नहीं होगी वो क्या कहलाएगा? अनुपम। जिसका वर्णन न हो सके अवर्णनीय, अवर्णनीय।
जिसका खंडन ना किया जा सके वह है अखंडनीय, जिसे जाना न जा सके वह कहलाएगा अज्ञेय। अब आपको यहाँ पर तो इतना इजी लग रहा है, लेकिन जब हम विलोम शब्द करेंगे तब आप वहाँ पर क्या हो जाएँगे, कंफ्यूज। तो इसलिए यहाँ पर बहुत अच्छे से आपको ध्यान देना है। जिसे जाना ना जा सके वह है अज्ञेय। जो बहुत गहरा हो वह कहलाएगा अगाध। वह बहुत गहरा है यानी क्या है, अगाध है। जिसका संतन, जिसका चिंतन ना किया जा सके वह है अचिंत्य, ठीक है। अब अचिंतनीय ऑप्शन में हो, अचिंत्य ये भी ऑप्शन में हो, तब आप क्या करेंगे, आंसर देंगे अचिंत्य, ठीक है, जिसका चिंतन न किया जा सके। जिसको काटा ना जा सके अत्याज्य, जिसको काटा ना जा सके अत्याज्य। नेक्स्ट है वास्तविक मूल्य से अधिक लिया जाने वाला मूल्य। तो जो ज्यादा ले लिया वो क्या ले लिया, अधि ले लिया, यानी अधिमूल्य। अधिमूल्य वास्तविक मूल्य से ज्यादा लिया जाने वाला मूल्य अधिमूल्य कहलाएगा। अन्य से संबंध रखने वाला अनन्य, अन्य से संबंध रखने वाला कहलाएगा अनन्य। नेक्स्ट है किसी एक में ही आस्था रखने वाला, ये भी क्या कहलाएगा, अनन्य। अब देखिए यहाँ पर क्या है, अन्य से संबंध ना रखने वाला अनन्य, यानी उसने क्या किया, एक ही में आस्था रखी है, तो इसी को दूसरे सेंस में लिखा है किसी एक में आस्था रखने वाला अनन्य, ठीक है। तो दोनों ही क्या कहलाएँगे, अनन्य। जो बिना अंतर के घटित हो अनंतर, जो बिना अंतर के घटित हो वह कहलाएगा अनंतर। जिसका कोई घर ना हो, घर निकेत ना हो, वह कहलाएगा अनिकेत। जिसका कोई घर ना हो वह कहलाएगा अनिकेत। सबसे छोटी और मध्यमा के बीच की उंगली, अब आप जितनी भी अपनी उंगलियाँ हैं उनको क्या कहते हैं, उंगली, लेकिन सबसे छोटी और मध्यमा के बीच की जो उंगली है वो कहलाएगी अनामिका, ठीक है, जहाँ पर अंगूठी पहनी जाए तो क्या कहलाएगी, अनामिका। मूल कथा में आने वाला प्रसंग लघु कथा क्या कहलाएगा, अंतः कथा। नेक्स्ट चलते हैं, जिसका निवारण ना किया जा सके वो कहलाएगा अनिवार्य, ठीक है, जिसका निवारण ना किया जा सके क्या कहलाएगा, अनिवार्य। जिसे करना आवश्यक हो अनिवार्य। अब देखिए जिसका निवारण ना किया जा सके वो भी कहलाएगा अनिवार्य, और जिसे करना आवश्यक हो वो क्या कहलाएगा, अनिवार्य, ठीक है। तो यहाँ क्या, जिसको करना जरूरी है वो क्या है, अनिवार्य। जिसका विरोध ना हुआ हो या ना हो सके वो कहलाएगा अविरोधी, अनिरुद्ध।
नेक्स्ट है, जिसका किसी में लगाव या प्रेम हो वह कहलाएगा अनुरक्त। जिसका किसी में लगाव या प्रेम हो वह क्या कहलाएगा? अनुरक्त। जो कृपा से युक्त हो, जो अनुग्रह से युक्त हो, वो कहलाएगा अनुग्रहीत। अब देखो यहाँ शब्द शुद्धि का एक शब्द आया है अनुग्रहित। हा के ऊपर छोटी ई की मात्रा ना लगकर क्या लगा है? बड़ी ई की मात्रा, ठीक है, अनुग्रहीत। नेक्स्ट है, जिस पर आक्रमण ना किया गया हो वो कहलाएगा अनाक्रांत। जिस पर आक्रमण ना किया गया हो वो क्या कहलाएगा? अनाक्रांत। नेक्स्ट है, जिसका उत्तर ना दिया गया हो वह कहलाएगा अनुत्तरित। अनुत्तरित, ताकि ऊपर एक ता और है, यानी कि दो है, एक आधा ता है, एक पूरा ता है। जिसका उत्तर ना दिया गया हो वह कहलाएगा अनुत्तरित। अनुकरण करने योग्य अनुकरणीय, अनुकरण करने योग्य क्या बना? अनुकरणीय। जो कभी ना आया हो वह है अनागत। जो कभी ना आया हो वो क्या कहलाएगा? अनागत। जो श्रेष्ठ गुणों से युक्त न हो वो क्या कहलाएगा? अनार्य। और जो श्रेष्ठ गुणों से युक्त होता है वो क्या कहलाते हैं? आर्य, ठीक है। आर्य का अर्थ ही होता है श्रेष्ठ या कुलीन। जो श्रेष्ठ गुणों से युक्त ना हो वो कहलाएगा अनार्य। नेक्स्ट देखिए, जिसकी अपेक्षा हो वो कहलाएगा अपेक्षित। जिसकी अपेक्षा हो वो क्या कहलाएगा? अपेक्षित। नेक्स्ट है, जो मापा ना जा सके अमापनीय या अपरिमेय, ठीक है, जो मापा ना जा सके अपरिमेय, तो अमापनीय ना हो, यदि अपरिमेय आ जाए आपके एग्जाम में तो ध्यान देना है अपरिमेय जो मापा ना जा सके। नीचे की ओर लाना या खींचना क्या है? अपकर्ष। नीचे की ओर लाना या खींचना क्या कहलाएगा? अपकर्ष। जो सामने ना हो वो कहलाएगा अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष का मतलब जो सामने हो, इसमें आ लग गया, ये बन गया अप्रत्यक्ष या परोक्ष, जो सामने ना हो। जिसकी आशा न की गई हो अप्रत्याशित। अब यहाँ पर देखिए उपसर्ग भी लगा है, प्रत्यय भी लगा है, ठीक है, और यहाँ पर दो उपसर्ग हैं। कैसे? ये एक तो हो गया अ उपसर्ग, दूसरा हो गया प्रति उपसर्ग, ठीक है, और एक हो गया प्रत्यय, इत प्रत्यय, ठीक है। अधन प्रतिधन आशा धन इत, बन गया अप्रत्याशित, जिसकी आशा न की गई हो। जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके अप्रमेय।
जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके वो कहलाएगा अप्रमेय। किसी काम के बार बार करने के अनुभव वाला अभ्यस्त, किसी काम को जो बार बार कर ले उसको बहुत अनुभव हो जाए वो क्या कहलाएगा? अभ्यस्त। किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा वो होगी अभीप्सा। किसी वस्तु को प्राप्त करने की इच्छा नहीं, तीव्र इच्छा होगी तो क्या कहलाएगा? अभीप्सा। जो साहित्य कला आदि में रस न ले, अरसिक, अरसिक, रसिक जो है उसमें अ लग गया, क्या बन गया? अरसिक। जो साहित्य कला आदि में रस न ले। जिसको प्राप्त न किया जा सके अप्राप्य, जिसको प्राप्त न किया जा सके वह कहलाएगा अप्राप्य। जो कम जानता हो अल्पज्ञ, जो कम जानता हो वो क्या कहलाएगा? अल्पज्ञ। ठीक है, तो इसको तो याद करने की जरूरत ही नहीं है। ज्ञा का मतलब मैंने आपको बताया था, यानी जानना, और जो कम जाने उसको कम को कहेंगे अल्प, तो अल्प के आगे लग गया ये ज्ञ बन गया अल्पज्ञ। जो विधि या कानून के विरुद्ध हो तो क्या है वो वैध नहीं है, तो वो क्या कहलाएगा? अवैध। जो भला बुरा ना समझता हो अविवेकी, जो भला बुरा ना समझता हो वह कहलाएगा अविवेकी। सोच समझकर कार्य करने वाला तो वो कहलाएगा विवेकी। ठीक है, सॉरी यहाँ पर है सोच समझकर कार्य न करने वाला या जो भला बुरा ना समझे, दोनों ही क्या कहलाएँगे? अविवेकी। और जो सोच समझकर कार्य करे, जो भला बुरा समझे उसको कहेंगे विवेकी। जिसका विभाजन ना किया जा सके तो वो क्या है? अविभाज्य या अभाज्य। ठीक है, अब दोनों ही कंडीशन में जिसका विभाजन ना किया जा सके आएगा आपका अविभाज्य और अभाज्य, दोनों ही सही रहेंगे। ठीक है, तो आपको इसको देख लेना है अच्छे से। जिसका विभाजन ना किया जा सके अविभाज्य या अभाज्य, जिसका विभाजन ना किया गया हो अविभक्त। अब देखो यहाँ पर क्या था कि जिसका विभाजन ही नहीं हो सकता वो कहलाएगा अविभाज्य या अभाज्य। मैथ में हम देखते हैं ना भाज्य संख्याएँ और अभाज्य संख्याएँ, तो अभाज्य संख्याएँ कौन सी होती हैं कि जो भाग न जा सके, जिसका विभाजन न किया जा सके। ठीक है, लेकिन जो विभाजित तो हो सकती हैं लेकिन किसी कंडीशन में जिसका विभाजन न किया गया हो वो कहलाएगा अविभक्त। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है जिस पर विचार न किया गया हो अविचारित, जिस पर विचार न किया गया हो कहलाएगा अविचारित। जो कार्य अवश्य होने वाला हो क्या कहलाता है? अवश्यम भावी।
जिसको व्यवहार में न ला, लाया गया हो वह कहलाएगा अव्यवहृत, ठीक है, अव्यवहृत। यहाँ पर व्यवहार जो है वो मूल शब्द है, जिसको व्यवहार में न लाया गया हो तो अव्यवहृत, ठीक है। चलिए, तो देखिए मैंने इनको सभी को टुकड़े में करके भी आपको समझाया है, तो इसको आपको इसी तरीके से याद रखना है, क्योंकि इतने सारे शब्द जो होते हैं वो आप कैसे याद करोगे। तो कुछ शब्द जो हैं वो आपको याद करने हैं और कुछ शब्द जो है वो आपको संधि, उपसर्ग या प्रत्यय लगा के आपको समझने होंगे। जो स्त्री सूर्य भी न देख पाती हो असूर्य पश्या, जो स्त्री सूर्य भी न देख पाती हो वह कहेंगे असूर्य पश्या, उसे कहेंगे असूर्य पश्या। न हो सकने वाला कार्य अशक्य, जो कार्य नहीं हो सकता क्या कहेंगे अशक्य। जो शोक करने योग्य न हो, अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन आ जाए कि जो शोक करने योग्य ना हो वहां पर अशक्य भी दे दें और अशोक्य भी दे दें, तो उस कंडीशन में इनको आप क्या करेंगे, उपसर्ग बाहर निकालेंगे। तो मूल शब्द क्या आएगा, पूछा क्या है, जो शोक करने योग्य ना हो, तो मूल शब्द शोक आएगा, तो उस कंडीशन में आंसर हो जाएगा अशोक्य, ठीक है। लेकिन अशक्य क्या है, न हो सकने वाला काम। नेक्स्ट, जो कहने सुनने देखने में लज्जापूर्ण या घिनौना हो उसे कहते हैं अश्लील। जिस रोग का इलाज न किया जा सके वह कहलाता है असाध्य रोग। जिस रोग का इलाज ही नहीं हो सकता उसे कहेंगे असाध्य रोग। जिस रोग का इलाज न किया जा सके तो वो क्या कहलाएगा, असाध्य रोग या ला ला इलाज, ठीक है। इसमें ला जो है वो क्या लग गया, उपसर्ग, ला इलाज यानी उसका इलाज नहीं हो सकता। तो कुछ उपसर्ग जो होते हैं वो दूसरी भाषा के भी होते हैं, तो यहाँ पर इलाज के आगे लग गया ला, ठीक है। तो ला इलाज यानी जिस रोग का इलाज न किया जा सके, जिससे पार न पाई जा सके तो क्या है वो अपार। बूढ़ा सा दिखने वाला व्यक्ति अधेड़, तो ये हम कर चुके हैं इस शब्द को, जो बूढ़ा सा दिखने वाला व्यक्ति है उसे कहेंगे अधेड़। तो यहाँ पर मैंने जितने भी आपके शब्द थे आपकी बुक के अंदर सिक्स से टेंथ तक के अंदर, तो वो सभी मैंने शामिल कर लिए हैं। तो इनमें से आपके एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना रहती है। तो इसी तरीके से हम RBSE की बुक्स को ही फॉलो करते हुए आगे बढ़ेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.